तो फेसबुक में नंबर को हाइड करने के लिए, छुपाने के लिए सबसे पहले फेसबुक ऐप्स को ओपन कर लीजिए। फेसबुक ऐप्स ओपन हो जाने के बाद आपको सबसे ऊपर में तीन लाइन दिखाई दे रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में आपका नाम दिखाई दे रहा होगा और उसके बगल में आपका फोटो होगा, उसके नीचे व्यू your profile लिखा होगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो आपको चार ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, add to story, edit profile, activity log और मोर। तो आपको एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। एडिट प्रोफाइल ओपन हो जाने के बाद इसको स्क्रॉल डाउन करके सबसे नीचे की तरफ आते हैं तो आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा एडिट your about info, तो इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हैं तो आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा कॉन्टैक्ट इन्फो का, उसके राइट साइड में एडिट लिखा हुआ है और उसके नीचे आपका फोन नंबर दिखाई दे रहा होगा, तो एडिट पे क्लिक करिए। एडिट पे क्लिक करने के बाद फ़ोन नंबर के बगल में राइट साइड में आपको एक स्क्वायर सा बॉक्स दिखाई दे रहा होगा, उस बॉक्स पे क्लिक करना है। बॉक्स पे क्लिक करने के बाद आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं और उसके नीचे लिखा हुआ होता है मोर ऑप्शन, तो मोर ऑप्शन पे क्लिक करके हम पूरे ऑप्शन को ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, तो तीनों ऑप्शन को हम डिटेल में आपको बतला देता हूँ। अभी फ्रेंड्स पे ब्लू कलर में टिक किया हुआ है, इसका मतलब कि आपके फ्रेंड्स आपके फोन नंबर को देख सकते हैं, मतलब कि जो आपके फेसबुक का फ्रेंड है वो आपके नंबर को देख सकते हैं। उसके ऊपर है पब्लिक, पब्लिक पर टिक रहने का मतलब आपके फेसबुक प्रोफाइल में जो लोग विजिट करेंगे वो आपका नंबर को देख सकते हैं। और सबसे नीचे है ओनली मी, ओनली मी पे टिक रहने का मतलब सिर्फ आप ही अपने नंबर को देख सकते हैं और कोई नहीं फेसबुक में देख सकता है। तो ओनली मी पे हम टिक कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं कि फोन नंबर के बगल में जो स्क्वायर सा बॉक्स था उसमें दो आइकॉन लगा हुआ था, उसके जगह पे एक लॉक लगा हुआ है। और इस सेटिंग को सेव करने के लिए स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आते हैं तो एक ऑप्शन मिलता है सेव का, तो सेव पे हम क्लिक कर देते हैं। अब ये सेटिंग सेव हो चुकी है और फेसबुक में आपका नंबर छुप गया है, मतलब कि हाइड हो चुका है, आपके नंबर को कोई नहीं देख सकता है।
तो इस तरह से आप भी बड़े आसानी से अपने नंबर को फेसबुक में छुपा सकते हैं, हाइड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और आपके काम की होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में। और ऐसे ही वीडियो मैं अपने चैनल पर लाते रहता हूँ, तो चाहे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।